मुझे लगता है कि होगी जिसमें दो लाग से अधिक ग्राम समितियों के साथ एक अजार से अधिक विशो विद्याले, 33 करोड चातर चातरों के अभिभावकों से परामर्श, सारे अध्यापक गंड, विशेशग्य गंड, सभी एंजियो, जनपरतिनिदी गंड, देजबर के सभी शिक्षा मंतियों से एक बार नी बलके कई बार, देज़ के मुखे मंतियों से तमाम समय समय पर संबाद और जनपरतिनिदी से ले करके जो पब्लिक डोमेंड में डालने के बाद सवत दो लाग से भी अधिक जो सुजाव आई हैं, उसके भ्यापक विसलेशन के बाद जो ये अमरित निकल करके प्रधान मंतिय जी, ये हमारे सामने आया है, मैं ये समझता हूँ कि जो आपके नए भारत के निर्मान का प्रधान मंतिय जी संकल पर आ है, इसा भारत जो सच भारत हूँ, सवस्त भारत हूँ, समिट भारत हूँ, सशक्त भारत हूँ, सिरेश्ट भारत हूँ, आत्मी निर्वट भारत हूँ और एक भारत हूँ, और जिसका रास्ता आपने प्रधान मंतिय जी प्रदान मंतिजी ये जो नई शिक्षा नीती आई है वो यूनियस्को के उस लक्ष को जो सतद विकास के लक्षों को प्राप्त करने का उसका लक्ष है उसको भी केंद्रित करती है उसको भी उस लक्ष को भी प्राप्त करने की इसमें चमता है प्रदान मंतिजी आपने हमेश शकाह है कि ये 21 सदी ज्यान की सदी है और जो प्रदार मंती जी आपके नेतितों में मैं समझ सकता हूँ कि कितनी बार एक एक शब्द इस नई शिक्षा नीति का आप से होकर के गुजरा है बार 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 आपका मारग दर्शन जो हमको मिला है और मैं समझ सकता हूँ कितनी हमारा मारग दर्शन किया आपके मानावता के व्यापक विजन के साथ मानवी मुल्यों के आधार पर समावेशी और सारभ भौमिकता लिए उतक्रिष्ट ता और गुणवत्ता से ग्यान विज्ञान अनुसंदान प्रवद्योगी की तथा नवचार के साथ उधारवादी औ प्रदान मंति जी यह कत्यत हुआ हम आपको भरोसा दिलाने के लिए दूर दूर से आपके साथ जुड़े हैं मैं बहुत बिनम्रिता से आपको निवेदन करना चाहता हूं प्रदान मंति जी हमका मारग दर्शन करें आपके आशीर बात के हम अभिलासी हैं प्रदान मंति ज जी श्रिमान संजे धोत्रे जी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी राष्ट्रिय स्विक्षा नीती में बहुत महत्पपूर्ण भूमी का निभाने वाले देश के जाने वाने वैज्यानिक डॉक्टर कस्थूरी रंगन जी और उनकी टीम इस सम्मेलन में भाग ले रहे वाई चांसेलर्स अन्य सभी सिक्षावित सभी महानुभाव आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी राष्ट्रिय स्विक्षा निती के संदर्प में आज का ये इवेंट बहुत ही महत्वपून है जानकारी और जादा जानकारी जादा स्पस्ट होगी फिर उतना ही आसान इस राष्ट्रिय स्विक्षा निती का इंप्लिमेंटेशन भी होगा साथ्यों तीन चार साल के व्यापक विचार विमर्ष के बाद लाखों सुझाओं पर लंबे मन्थन के बाद राष्ट्रिय स्विक्षा निती को स्विक्रत किया गया है आज देश भर में इसकी व्यापक चर्चा हो रही है अलग-अलग शेत्र के लोग अलग-अलग विचार धराओं के लोग अपने व्यूज दे रहे हैं राष्ट्रिय स्क्षा निति को रिव्यू कर रहे हैं ये एक healthy debate है ये जितनी ज़्यादा होगी उतनाही लाब देश की स्क्षा व्यवस्था को मिलेगा ये भी खुशी की बात है कि राष्ट्रिय स्क्षा निति आने के बाद देश के किसी भी खेत्र से किसी भी वर्ग से ये बात नहीं उठी कि इसमें किसी तरह का बायस है या किसी एक तरफा कोई जुकाव है ये एक इंडिकेटर भी है कि लोग बरसों से बरसों से चली आ रही एजुकेशन सिस्टिम में जो बडलाव चाहते थे वो उन्हें देखने को मिले है वैसे कुछ लोगों के मन में ये सवानाना बहुत स्वाभाविक है कि इतना बड़ा रिफार्म कागेज पर तो कर दिया लेकिन इसे जमीन पर कैसे उतारा जाएगा यानि अब सबकी निगाएं इसके implementation की तरफ है इस challenge को देखते हुए द्यवस्ताओं को बनाने में जहां कहीं कुछ सुधार की आवशक्ता है वो हमें सब को मिलकर के करना है और करना ही है आप सभी राष्ट्रिय सिक्षानिती के implementation में और उस काम में सीधे तोर पर जुड़े हैं और इसलिए आप सब की भूमिका बहुत जादा है बहुत एहम है जहां तक political will की बात है मैं पूरी तरफ कबिटेड हूँ मैं पूरी तरफ आपके साथ हूँ साथियों हर देश अपनी सिख्षा व्यवस्था को अपनी national values के साथ जोड़ते हुए अपने national goals के अनुसार reforms करते हुए आगे बढ़ता है मक्सद ये होता है कि देश का education system अपनी वर्तमान और आने वाली पीडियों को future ready रखे, future ready करे भारत की national education policy राष्ट्रिय सिख्षा निती का आधार भी यही सोच है राष्ट्रिय सिख्षा निती 21 सदी के भारत की नए भारत की foundation तयार करने वाली है 21 सदी के भारत को हमारी युवाओं और हमारी युवाओं को जिस तरह की education की जरुरत है जैसी skills चाहिए राष्ट्रिय सिख्षा निती पर इन बातों पर विशेश फोकस है भारत को ताकतवर बनाने के लिए विकास की नई उचाई पर पहुँचाने के लिए भारत के नागरिकों को और ससक्त करने के लिए उन्हें जादा से जादा अवसरों के उपयुक्त बनाने के लिए इस education policy में खास जोर दिया गया है जब भारत का student चाहे वो नरसरी में हो या फिर college में scientific तरीके से पढ़ेगा तेजी से बदलते हुए समाएं और तेजी से बदलती जरूरतों के हिसाब से पढ़ेगा तो वो नेशन बिल्लिंग में constructive भूमी का निभा पाएगा साथियों बीते अनेक वर्षों से हमारे education system में बड़े बडलाव नहीं हुए थे प्रणाम यह हुआ कि हमारे समाज में curiosity और imagination की values को promote करने के बजाए बेड़ चाल को ही प्रोथसान मिलने लगा था कभी डॉक्टर बनने के लिए होड लगी कभी इंजिनियर बनाने की होड लगी कभी वकील बनाने की होड लगी interest, ability और demand की mapping किये बिना होड लगाने की प्रभुत्ती से education को बहार निकालना जरूरी था हमारे students में, हमारे युवाओं में critical thinking और innovative thinking विख्षित कैसे हो सकती है जब तक हमारी शिक्षा में passion ना हो, philosophy of education ना हो, purpose of education ना हो साथियों, आज गुरूवर रविंद्रना ठाकूर की पुन्नितिती भी है, वो कहते थे उच्चतम सिक्षा वो है, जो हमें सिर्फ जानकारी नहीं देती, बलकि हमारे जीवन को समस्त अस्तित्व के साथ सद्भाव में लाती है तर देशाला अधिक शक्तिशाली बनावना साथी, नवीन शिक्षन निती असलाच पंतप्राना नी आवली सांगित लेला है देशाला अधिक शक्तिशाली बनावना साथी नवध धोरणा है अनुत आज बरबर नवध शेक्षानिक धोरणा वर मोदिन नी आता समवाज साथ देला है